दोस्तो जंगल एक ऐसी जगह है जहां किसी भी तरह का कोई रूल लागू नहीं होता जंगल में हर एक जानवर जिंदा रहने के लिए संगर्श करता रहता है इस जंगल में कोई शिकार के पीशे बागता है और वहीं दूसरी तरफ कोई शिकारी से बचने के लिए बागता है दोस्तो आज का ये वीडियो आपको हैरान कर देगा क्योंकि इस वीडियो में हम आपको शिकारी और शिकार के बीच होने वाले ऐसे इंकाउंटर दिखाएंगे जो आपने पहले नहीं देखे होंगे ये एक ऐसी लडाई है जो जिन्दिगी बर शिकारी और शिकार के बीद चलती रहती है तो चलिए दिखाते हैं आपको शिकारी जानवरों के सबसे खतरनाक हमले लोईन वर्सस जैबरा जैबरा का एक जूंड बोजन की तलाश में शेरों के इलाके से गुजरता है शेर इन जैबराओं का शिकार करने के लिए इने चारों तरफ से गिरना शुरू कर देते हैं शेरों को अपनी तरफ आता देख जैबराओं के बीच बगदड मत जाती है वो सभी शेर इन जैबरा पर हमला करते हैं इस तरह हमला करने के कार्म सभी जैबरा अलग अलग हो जाते हैं इसी वक्त एक शेर एक जैबरा को पकड़ लेता है और ऐसा देख कर दूसरे शेर भी वहाँ पर पहुंच जाते हैं जैबरा इनसे बचने की पूरी कोशिश करता है लेकिन अब वो चाय कितनी भी कोशिश कर ले इनसे नहीं बच सकता और वो शेर उसको मार डालते हैं एल्क वर्सस बियर जैसा की इस वीडियो में हम देखते हैं कि एक एल्क नदी पार करने की कोशिश कर रहा होता है तबी एक बियर उसे देख लेता है और उस पर हमला कर देता है बियर कुझी देर में उसके पास पहुंच जाता है और उसको पकड़ने की कोशिश करता है और दूसरी तरफ एल्क अपना बचाव करने की पूरी कोशिश करता है लेकिन बियर उसको अपने पंजे और अपने वजन से पानी में डुबानी की कोशिश करता है उनकी ये लड़ाई काफी देर तक चलती रहती है और थोड़ी देर बाद बियर उसको डुबा देता है और उसको नदी के किनारे पर ले आता है यहां पर एक गुआनेको गाल से रहा होता है तब ही प्यूमा उस पर हमला कर देता है वो प्यूमा उसकी गर्दन को इतनी मजबूती से पकड़ता है लेकिन गुआनेको अपनी गर्दन को इस तरह हिलाता है जिसके कार्ण वो उसकी पकड़ से शूट जाए लेकिन उस प्यूमा की पकड़ बहुत ज़्यादा मजबूत होती है काफी देर संगर्ष करने के बाद गुवा नैको ठक जाता है और प्यूमा की पकड़ से नहीं छूट पाता अब ये प्यूमा उसकी गर्दन दबाकर उसे मार डालता है चीता वर्सस टोपी टोपीस का एक जुनगा चर्रा होता है तबी वहाँ पर उस चीता आ जाते हैं उनको वहाँ पर आता देख टोपीस साबदान हो जाते हैं ये चीता उनको चारों तरफ से गिरना शुरू कर देते हैं तबी उनमें से एक चीता एक टोपी पर हमला कर देता है चीता की रफतार काफी तेज होती है जिसके कार्म वो थोड़ी देर में उसको पकड़ लेता है वो चीता उसकी गर्दन पकड़ कर उसको मारने की कोशिश करता है कुछ समय तक वो चीता से जूटने की पूरी कोशिश करता है लेकिन वहाँ पर कुछ और जिता आ जाते हैं जिसके कारणू उसे फकड़ कर मार डालते हैं लोईन वर्सस वर्थ हॉग शेरों का एक जुन्ड रास्ते से गुजर रहा होता है तबी उनकी नजर उन वर्थ हॉग्स पर पड़ती है उन में से एक शेर दीरे दीरे उनकी दर्व बढ़ता है उन हॉप्स को शेरों के इन हमले का कोई अंदाज़ा नहीं था तबी एक शेर उन पर हमला कर देता है इस हमले को उता देख एक वर्थ हॉग वहाँ से बाग जाता है और दूसरा उन शेरों की पकड़ में आ जाता है जिसके कारण वो सभी शेर उस वर्थ हो को पकड़ कर मार डालते हैं और अब ये सूर उनका शिकार बन चुका है तो दोस्तों अमीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा किर्प्या हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें